Hello guys, welcome welcome back. स्वागत है आप सभी का। मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। आज बहुत बड़ी खुशखबरी मैं आपके लिए लेके आया हूं। क्या पता है? क्योंकि आज शुरू करने जा रहा हूं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैथ्स वन में का, from the 11th standard of view and from the 12th standard of view. After that J double E, C E T, कोई भी चीज पकड़ लो, conic section. Okay, if you can say conic, either we can say conic sections. Okay, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्योंकि तीन सेक्शंस इसके अंडर इंक्लूड हो जाते हैं। अगर आपने कभी नाम सुना है तो जो लोग 11th standard में वो तो पहली बार सुन रहे। अच्छा, ये नाम कहाँ से आया, कैसे आया, सब ये वीडियो में पता चलने वाला है। थोड़ा वीडियो लेंदी जरूर होगा लेकिन सारे कंसेप्ट के साथ होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं बता देता हूं, फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक बटन दबाना मत भूलिए वीडियो के एंड में। पहले मत दबा दीजिए, वीडियो के एंड में दबाइए अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो। सब्सक्राइब करना मत भूलना। पहला जो चीज होता है that is what a PARABOLA. Okay, कहां से आया ये नाम, don't worry, I will tell you. Second one ELLIPSE, that's great, and third one is HYPERBOLA. Okay, ये तीन चीजें हम लोग को ये चैप्टर के अंदर पढ़ना है। तीनों चीजों का डेरिवेशन, हर एक पार्ट, हर एक का फॉर्मूला कहां से आया वो मैं बताने जा रहा हूं। इसके कई सारे सेशंस हम लोग को लेना है क्योंकि JEE पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, तो शुरुआत करने जा रहा हूं। पहले तो what do you mean by CONIC SECTION, वहां से शुरुआत करता हूं। थोड़ा अलग अलग कलर यूज कर लेता हूं ताकि थोड़ी कलरफुल जिंदगी अपनी आगे हो जाए। तो पहले I will do one thing, I just draw one diagram. Okay, I just draw one diagram. There is an line, एक सिंपल लाइन मैं यहाँ पे ड्रॉ करने जा रहा हूं, where one point is over here, जिसको मैं नाम दे देता हूं वी। ओके, वर्टेक्स। अच्छा, अब CONIC SECTION की खासियत क्या होती है पता है? पूरा का पूरा चैप्टर में जो भी मैं नाम डायग्राम में अभी देने वाला हूं या फिर आगे आने वाले PARABOLA में ड्रॉ करूंगा, वही सेम नोटिफिकेशंस ELLIPSE के लिए भी रहेगा, HYPERBOLA के लिए भी रहेगा। मतलब क्या है, नया नया आपको कुछ यूज करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ओके, तो चलो, ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की, पहले तो मैंने पॉइंट पकड़ लिया, वो पॉइंट को नाम दे देता हूं मैं, I just say it as vertex. क्या बोला मैंने? It is nothing but a vertex. Okay, any point. Now I'll do one thing. This is what, this is what one line. Okay, this is what one line. जो मैंने एक एंगल रखा जिसका मैं नाम दे देता हूं थीटा, ये एक्यूट एंगल रहेगा। ओके, अब ये लाइन को मैं clockwise like this, either anti clockwise like backward side में घुमाने जा रहा हूं। तो आप कैसे भी उसको रोटेट करो तो इधर लाइक दिस, ओके, और लाइक बैकवर्ड साइड, तो ये क्या फॉर्म करेगा चेक करो। ये एक लाइन है, यहाँ से यहाँ ऐसे रोटेट हो रहा है तो क्या फॉर्म कर रहा है, कोन फॉर्म कर रहा है। दैट्स ग्रेट। तो CONICS का मतलब होता है कोन्स के अलग-अलग सेक्शंस। ओके, पहला पॉइंट मैंने आपके लिए बता दिया, बहुत बड़ी बात। CONICS मतलब कोन के, cone plus different sections. Okay, cone के डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस को हम लोग कहेंगे conic section. Are you getting my point? अब देख लेते हैं कि कोन के डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है। बट उसके पहले मैं इन लोग को थोड़ा नोटिफाई करना चाहता हूं, नाम क्या-क्या है वो भी तो लिखना जरूरी है क्योंकि नामकरण पहले होना जरूरी है। तो ये है अपना एल, ये है अपना एम। अभी आप कहोगे what is L, what is M, don't worry, जब आप इस चैनल पे हो हर एक चीज का जवाब आपको मिलने वाला है। वी मतलब मैंने बता दिया वर्टेक्स, राइट। एल को मैं कह देता हूं वन एक्सेस, ओके, ये एक्सेस है, ये फिक्स थी, है ना, ये फिक्स थी। मैं रोटेट किसको करने वाला है, ये एम को करने वाला है। तो एम के वजह से जनरेट हो रहा है अपना कोन। क्या बोल रहा हूं मैं, एम के वजह से जनरेट हो रहा है कोन। तो ये एम को मैं कहूँगा जनरेटर। क्या बोल रहा हूं मैं, जनरेटर। देखो generator, are you getting my point, क्योंकि उसके वजह से क्या हो रहा है, जनरेट हो रहा है। अब देखो एम के वजह से जनरेट हो रहा है तो एम को मैंने कह दिया जनरेटर। अब थोड़ा आगे जाते हैं, okay, I just draw one diagram, one more diagram. अब है ना, आज तक आप जो कोन ड्रॉ कर रहे थे ना, अब आएगा डबल धमाका। क्यों पता है? क्योंकि आज तक आपने एक ही कोन ड्रॉ किया ना, अभी आप दो दो कोन ड्रॉ करोगे। बड़ा, बड़े हो गए ना, अभी आप कॉलेज में चले गए, 11th Standard 12th Standard, तो ऑब्वियसली बड़े हो गए, तो दो दो कोन ड्रॉ, ड्रॉ करेंगे एट ए टाइम। क्या बोल रहा हूं मैं, एट ए टाइम दो कोन्स मैंने ड्रॉ कर लिया। देखो ये जो एरिया होता है यहाँ पे और यहाँ पे, इसको हम लोग कहते हैं नैपे। क्या बोल रहा हूं मैं, नैपे। ये एक नैपे हो गया, ये एक नैपे हो गया। Are you getting my point? तो ये है नैपे। अब क्या करते हैं, ये जो भी पूरा का पूरा कोन है ना, ये जो भी अपना CONIC SECTION दिख रहा है आपको, दो दो कोन दिख रहा है, तो इसको सेक्शन वाइज अभी कट करना है। अब कट कैसे करेंगे, देखो ध्यान से देखना। यहाँ पे मैं एक प्लेन इंसर्ट कर दे रहा हूं, ठीक है, यहाँ पे मैंने एक प्लेन इंसर्ट कर दिया लाइक दिस, ओके, इंसर्ट तो कर दिया मैंने, अब थोड़ा इसको छोटा कर लेते हैं, ये इंसर्ट कर लिया। अब इंसर्ट करने के बाद आप चेक करो यहाँ पे आपको क्या दिखने वाला है, यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, चेक करो ये पोर्शन क्या है, this is called as a PARABOLA. क्या बोला मैंने, PARABOLA. Are you getting my point? Partial part है ना, ये पार्ट वाइज मैंने कट किया, इसके लिए इसको कहते हैं PARABOLA. अब थोड़ा और मजा करते हैं, और मजा किस तरीके से देखो, सपोज मैंने प्लेन इस तरीके से कुछ तो कट कर दिया, यहाँ पे ऐसे कुछ कट कर दिया, ओके, ये मेरा एक प्लेन है। तो यहाँ पे क्या दिखने वाला है आपको, यहाँ पे क्या दिखने वाला है, क्या दिखेगा? कम ऑन, सर्कल दिखेगा। Are you getting my point? देखो ना, ऊपर से देखोगे तो सर्कल ही दिखेगा ना। Are you getting my point? अब एक और तरीका ड्रॉ कर लेते हैं। अच्छा, किसी को ये डायग्राम चाहिए तो आप ड्रॉ कर लो, मैं यहाँ पे मेंशन कर लेता हूँ। दिस इज फॉर सर्कल, है ना, दिस इज फॉर PARABOLA. देखो आप कहोगे डिफरेंस क्या है सर, मैंने ये डायरेक्टली परपेंडिकुलर मतलब पैरेलल डाल दिया इसके साथ, ठीक है, और ये सेक्शन वाइज कट किया है। ओके, अब ELLIPSE और HYPERBOLA के लिए कैसे करना है वो थोड़ा आगे बताता हूँ, किसी को चाहिए तो ये लिख लो, और एल्स विल प्रोसीड। अब चलो आगे बढ़ते हैं। दो दो कोन मैंने आपके सामने रख दिया, मतलब यहाँ पे दो नैप है, यहाँ पे दो नैप है। अब इसका फायदा क्या है देखो, पहले तो अपन ने सर्कल और PARABOLA के लिए देख लिया, अभी देखने जा रहे हैं ELLIPSE और HYPERBOLA के लिए। पहले ELLIPSE के लिए क्या करेंगे देखो, जो मैंने प्लेन यहाँ पे सर्कल के लिए इंसर्ट किया था ना, उसको थोड़ा एंगुलर में मैं शिफ्ट कर देता हूँ, थोड़ा एंगल से मैं शिफ्ट कर देता हूँ। Can you please tell me guys, ये दिखेगा कैसे? Can it look like this? देखो ऐसे दिखेगा। तो यहाँ पे जो सेक्शन होगा वो कैसे दिखेगा? ऑब्वियसली वो दिखेगा ELLIPSE की तरह, वो दिखेगा ELLIPSE की तरह। I knew it, अभी तक आपको डायग्राम क्लियर नहीं होगा, डोंट वरी। यहाँ पे PARA-, HYPERBOLA का दिखाने के बाद मैं जरूर चारों डायग्राम आपके सामने रखूंगा, सर्कल भी आपके सामने रखूंगा, ताकि आपको समझ में आ जावे एग्जैक्टली सेक्शंस कैसे बनते हैं, ठीक है। अब HYPERBOLA के लिए क्या करना है थोड़ा ध्यान से देखो। What I do for HYPERBOLA, यहां पे अब मैं जो प्लेन इंसर्ट करने जा रहा हूं it is perpendicular. Are you getting my point? ठीक है, बट पैरेलल किसके साथ है, किसके साथ पैरेलल रहेगा ये? Can anybody please tell me? ये है मेरा वर्टेक्स ना, तो वर्टेक्स के यहां से कौन गुजरता है? एग्जैक्टली एक्सिस गुजरता है। तो एक्सिस के पैरेलल में मैंने एक यहाँ पे प्लेन इंसर्ट कर दिया, देखो ऐसे प्लेन इंसर्ट कर दिया। आई न्यू इट, प्लेन का काफी सारा सेक्शन अपने नैपे के बाहर ही है, लेकिन यहाँ पे जो सेक्शन बन रहा है, देखो यहाँ पे एक सेक्शन बना और यहाँ पे भी तो सेक्शन बना। इट मीन्स दैट ये जो भी चीज दिख रही है आपको, ये जो भी चीज दिख रही है और यहाँ पे जो भी चीज दिख रही है, ये क्या रहेंगे? HYPERBOLA. ओके, आप चाहिए तो ड्रॉ कर लो अच्छे से। ये बीच में होता है वर्टेक्स, ये बीच में होता है वर्टेक्स। ओके, अच्छे से ड्रॉ कर लो चारों फिगर्स, मैं इसके बाद ड्रॉ करने वाला हूं। ओके गाइस, ये रहा चारों फिगर्स आपके सामने, मैंने पहले ही ड्रॉ करके रख दिया ताकि टाइम वेस्ट ना हो। तो ये रहा सर्कल, तो इसका तो अलग सा चैप्टर ही अपना सर्कल का पूरा अलग सा चैप्टर है। और ये जो तीनों फिगर्स है इसको हम लोग कहते हैं CONIC SECTION।
CONIC SECTION क्यों? क्योंकि कोन के अलग अलग सेक्शन मैंने कर दिए। अभी कोई बंदा पूछ सकता है सर इस सर्कल भी तो अपीयर हुआ था। देखो बेटा, कोन का ऊपर वाला पार्ट ही क्या था? सर्कुलर था। तो ये कोन का सेक्शन हम लोग एज यूजुअल नहीं बोल सकते, लेकिन ये सेक्शंस की वजह से अपीयर हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं कि इसका प्रैक्टिकल लाइफ में यूज कहाँ कहाँ पे होता है। ओके, ELLIPSE तो आपने देखा है, है ना, सन के अराउंड अर्थ रोटेट हो रहा है in an elliptical orbit. Are you getting my point? PARABOLA कहाँ पे दिखता है, can anybody please tell me? देखो आपने कभी आइसक्रीम खाया रहेगा, है ना, कॉर्नेटो जो मिलता है अपने को, ट्राइकोन, राइट। वो आइसक्रीम खाते हो तो देखो ये ऐसा कोन होता है और यहाँ से आप उसका एक बाइट ले लेते हो। Are you getting my point? तो जो बाइट लेते हो ना, देखो PARABOLA दिखता है। Best example day to day life, नहीं तो आज आइसक्रीम खा लो तो समझ में आ जाएगा, राइट। तो यहाँ से ऐसा बाइट कर लो तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा PARABOLA. इधर you can say, और एक एग्जांपल डीएसएलआर या फिर कैमरा, कैमरे का लेंस कॉनकेव कॉन्वेक्स जो भी आप बोलते हो, that is what an parabolic shape, right. HYPERBOLA practically आपको दिखेगा रडार में। रडार, रडार आपने सुना रहेगा, जहाँ पे मिलिट्रीज में, शिप्स में, जहाँ पे भी अपने को रेंजिंग का काम आता है, रेडियो रेंजिंग का, वहाँ पे रडार में अपने को HYPERBOLA, वो जो एंटीना रहता है देखो गोल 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 घूमता है और ट्रैक करता रहता है, that is what an hyperbolic shape. Okay, तो ये सारे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन से काफी है, आगे जाएँगे तो मैं और भी बताऊँगा आपको। तो फिलहाल के लिए आप चारों डायग्राम निकाल लो और फिर शुरू करते हैं PARABOLA सेक्शन से, जो अपने आज के वीडियो का मेन टॉपिक है। ओके गाइस, चलो then PARABOLA से शुरुआत करते हैं आज के पहले टॉपिक के, और जो सबसे इंपॉर्टेंट है from the JEE point of view. If you can see, मैंने थोड़ा बहुत डायग्राम यहाँ पे पहले ही ड्रॉ कर दिया है। अच्छा, इसमें के कुछ नोटिफिकेशंस मैं अभी आपको जरूर बताऊँगा, डोंट वरी। ओके, शुरुआत करते हैं। चलो अब देखो पूरा डायग्राम अगर आप अच्छे से देख पा रहे हो, यहाँ पे ये जो पॉइंट रहेगा। अच्छा, कोई बंदा पूछेगा कि सर हमेशा ये ओरिजिन को ही टच होना चाहिए क्या? ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मेरा PARABOLA कुछ हवा में ऐसे भी हो सकता है, इधर ऐसे भी हो सकता है, कैसे भी हो सकता है। ओके, इट डिपेंड्स। तो इसके बारे में तो देखेंगे, इसका इक्वेशन भी चेंज होगा जैसे ही PARABOLA का डायग्राम चेंज होने वाला है। तो फिलहाल एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे ये जो टच हो रहा है इसको मैं नाम दे देता हूँ वर्टेक्स। देखो स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था what is vertex, right. Vertex है, मैंने एक डिस्टेंस ले लिया ए, ठीक है, मैंने एक डिस्टेंस ले लिया ए यहाँ से यहाँ तक। अब ये ए डिस्टेंस जो लिया इसको नाम दे देता हूँ एस, काफी इंपॉर्टेंट। एस मतलब क्या है मैं जरूर आपके लिए यहाँ पे लिख देता हूँ। एस मतलब है अपना फोकस, we मतलब क्या है सबको पता है, वर्टेक्स। स्टिल मैं एक बार लिख देता हूँ यहाँ पे वर्टेक्स, ठीक है। ए डिस्टेंस मैंने ले लिया। अच्छा, यहाँ पे भी मैं ए डिस्टेंस ले लेता हूँ, ठीक है, नेगेटिव एक्स एक्सिस के ऊपर।
ठीक है, अब ए डिस्टेंस तो ले लिया। अब एक काम करते हैं, एक पॉइंट यहाँ पे कंसीडर करूंगा, any point on the curve, मतलब PARABOLA के ऊपर P, जिसको मैं नाम दे देता हूं x comma y। Are you getting my point? इसको हम लोग ज्वाइन कर लेते हैं। क्या बोला मैंने? इसको थोड़ा ज्वाइन कर लेते हैं। ओके, इसको नाम दे देता हूं एफ डी, इसको नाम दे देता हूं एफ डी। ओके, यहां से यहां तक। ओके, एफ डी का मतलब मैं यहां पे लिख देता हूं सिर्फ आपके लिए, दैट इज फोकल डिस्टेंस। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, फोकस से लेकर एनी पॉइंट तक का distance which is on the curve, तो उसको कहते हैं फोकल डिस्टेंस। ठीक है, आगे बढ़ता हूं। अब यहाँ पे जो ए डिस्टेंस लिया था वहां से मैं एक परपेंडिकुलर एवी यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूं। देखो परफेक्ट परपेंडिकुलर आ गया यहाँ पे, राइट। अब और एक मजा, और एक मजा, यहां से यहां पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, तो ये भी हो गया परपेंडिकुलर। ये इतना ही डायग्राम है, डोंट वरी, इससे ज्यादा कोई भी कंस्ट्रक्शन पूरे PARABOLA के अंदर नहीं आने वाला है, एक लाइन छोड़ के जो यहाँ पे ड्रॉ करनी है आगे जाके देखेंगे। फिलहाल जो यहाँ पे टच हुआ है उसको मैं नाम दे देता हूं एम। ओके, एम, ए, सॉरी, यहाँ पे रहेगा अपना जेड, यहाँ पे रहेगा एम। ओके, अब देखो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस पूरे PARABOLA के अंदर हमेशा सेम होना चाहिए। क्या बोला मैंने? हमेशा सेम होना चाहिए, जिसको हम लोग कहते हैं S P is equal to P M. Are you getting my point? कैसे आया, क्या आया, डेरिवेशन में यहाँ पे जरूर लिखूंगा सिर्फ आपके लिए, लेकिन उसके पहले मेरे को एक फॉर्मूला आपको बताना है, डिस्टेंस फॉर्मूला। सबको पता है क्या distance formula? Can anybody please tell me? D is equal to under root, शाबाश, सबको पता है, great, x minus x one the whole square plus y minus y one the whole square. अच्छा, बहुत बेसिक से जा रहा हूँ क्योंकि INTENSIVE SERIES है, जिस भाई बहनों को फॉर्मूलेज भी नहीं पता मैं उनके लिए काम कर रहा हूँ। मेरा मिशन ही वही है कि सबको समझ में आना चाहिए, वो भी complete free of cost. Okay, तो चलो आगे बढ़ते हैं। देन अब आएगा असली मजा। क्यों क्यों पूछो? क्योंकि यहाँ पे मैं लिखने जा रहा हूँ कोऑर्डिनेट्स, यहाँ पे मैं लिखने जा रहा हूँ कोऑर्डिनेट्स। इसका कोऑर्डिनेट ए कॉमा जीरो, क्योंकि डिस्टेंस ही ए है। जेड का कोऑर्डिनेट शाबाश माइनस ए कॉमा जीरो। चलो यहां तक तो सबको समझ में आ गया, राइट। एम का कोऑर्डिनेट क्या है, कैसे आएगा, डोंट वरी, उसके लिए तो मैं हूं आपके लिए, डोंट वरी। तो आगे बढ़ते आगे बढ़ते अब शुरुआत करने जा रहा हूं। जो ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की, ये लाइन को नाम देने की बारी आ चुकी है डी। दैट डी का मतलब होता है, स्मॉल डी का मतलब होता है डायरेक्ट्रिक्स। क्या बोला मैंने? डायरेक्ट्रिक्स। ओके, अब डायरेक्ट्रिक्स का काम क्या है, कैसे वर्क करता है, सब बताता हूं। पहले इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स यहां पे मैं फर्स्ट पॉइंट पे लिख देता हूं। क्या बोला मैंने? इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स।
डायरेक्ट्रिक्स। अब देखो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या होगा। देखो ये जो लाइन है, ये जो लाइन है यहाँ पे कौन से एक्सिस पे है, x is equal to minus a है ना। यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स क्या रहेगा, ये पूरे लाइन के ऊपर ही कोऑर्डिनेट क्या रहेगा, x is equal to minus a. तो देखो x is equal to minus a का मतलब क्या हो गया, x plus a is equal to zero. इसको कहेंगे इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। बहुत ही important concept. Are you getting my point? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। अब जाते हैं पॉइंट पी के ओर। ओके, पॉइंट पी को तो मैंने already x comma y consider कर लिया है। अब देखो m का कोऑर्डिनेट क्या आने वाला है, can anybody please tell me. M x axis के ऊपर कितना डिस्टेंस गया और हाइट कितना गया है चेक करो। पहले डिस्टेंस कितना गया, ए गया, फिर उसके ऊपर उड़ गया, कितना उड़ा, y तक उड़ा। तो m का कोऑर्डिनेट क्या आया, can anybody please tell me, minus a comma y. Are you getting my point? Minus a comma y, क्योंकि ये माइनस डिस्टेंस गया और y हाइट गया। Are you getting my point? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो m का तो कोऑर्डिनेट मिल गया। अब second, second now I just want to find out the focal distance. Okay, using, using distance formula. थोड़ा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Using distance formula, I knew it, मैं बहुत स्लो जा रहा हूं, लेकिन मेरा मेन मकसद क्या है, सबको समझना आना चाहिए। ठीक है, तो चलो S P is equal to, can you please tell me guys, S P is equal to, मैं डिस्टेंस किसके बीच में फाइंड आउट कर रहा हूं, एस टू पी के बीच में। कोई बंदा पूछेगा सर एक्स माइनस ए करना है या ए माइनस एक्स करना है, बेटा कुछ भी करो, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि फाइनली क्या होने वाला है, स्क्वायर ही होने वाला है। तो उससे कोई मैटर नहीं करेगा कि आप ए माइनस एक्स कर रहे हो, एक्स माइनस ए कर रहे हो। बट मैं हमेशा एस टू पी जा रहा हूं, तो एस क्या रहेगा, इनिशियल पॉइंट, मतलब यहां से मेरी कार चलना चालू हो गई और यहां पे कार रुक गई। तो ये है अपना इनिशियल पोजीशन, ये है अपना फाइनल पोजीशन। तो देखो फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं ना, तो x माइनस ए, तो x माइनस ए का स्क्वायर प्लस y माइनस जीरो का square. Are you getting my point? ठीक है, तो इसको मैं आराम से यहाँ पे लिख देता हूं, x माइनस ए का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर। थोड़ा वजन हल्का कर दिया क्योंकि जीरो लिखने में थोड़ा गंदगी दिखेगा। ठीक है, similarly I just find out PM, similarly I just find out PM. अब देखो पीएम का डिस्टेंस कैसे पी टू एम जा रहा है, बरोबर है। तो फाइनल माइनस क्या करते हैं, इनिशियल, वही करेंगे यहाँ पे भी। Can anybody please tell me, आप ये माइनस ये कर लो या ये माइनस ये कर लो, फाइनल आंसर तो वही आना है। तो दिखने में थोड़ा अजीब नहीं दिखना चाहिए, इसके लिए मैं x माइनस ए कर दिया। तो देखो x माइनस माइनस ए तो x plus a the whole square हो जाएगा, प्लस y माइनस y हो जाएगा यहाँ पे।
Are you getting my point? तो यहाँ पे क्या बनेगा guys, come on, x plus a का स्क्वायर, क्योंकि y माइनस वाई तो कंप्लीटली जीरो ही हो गया, राइट। देयरफॉर अकॉर्डिंग टू, अब आएगा असली मजा क्योंकि ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, according to focus directrix property. अब what do you mean by focus directrix property क्या होती है मैं बताऊंगा। देखो फोकस क्या है, ये फोकस है और ये डायरेक्ट्रिक्स की तरफ जा रहा है, मतलब ये फोकस से जा रहा है और ये डायरेक्ट्रिक्स की तरफ आ रहा है, तो ये दोनों का डिस्टेंस क्या है, इक्वल है, ये तो अपन ने पहले ही कह दिया है। तो फोकस डायरेक्ट्रिक्स प्रॉपर्टी क्या बोल रहा है, S P is equal to P M. Are you getting my point? तो लिख देता हूं मैं यहाँ पे S P is equal to P M. Are you getting my point? अब ये इक्वल है तो मैं फटाफट यहाँ पे वैल्यू डाल देना चाहिए ना, क्योंकि दोनों भी है मेरे पास, तो डाल दो ना, देरी किस बात की। यहाँ पे हो जाएगा x माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर इज इक्वल टू, अच्छा ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट मैं निकाल देता हूँ, यहाँ पे दिखने में भी अच्छा दिखेगा, x plus a. Are you getting my point guys up to this? ठीक है, अब एक बात बताओ, इधर का स्क्वायर रूट हटाना है, ठीक है, इधर कुछ भी हो, इधर का स्क्वायर रूट हटाना है। अपने को बचपन में क्या सिखाया गया है, देयरफॉर स्क्वायरिंग कर देने का, बहुत सिंपल तरीका, स्क्वायरिंग कर देने का। तो क्या मिलेगा, x minus a the whole square, obviously दोनों साइड पे करना है, plus y square is equal to x plus a the whole square. Okay, चलो फिर इसको एक्सपांड कर लेते हैं, a minus b the whole square का formula, come on, a square minus two x a plus a square plus y square which is equal to x square plus two a x plus a square. देखो मजाक मजाक में ये x square x square cancel out, बरोबर है, again a square a square will get cancel out, बचा क्या क्या, तो उसको एक ही साइड पे रखो, यहाँ पे वाई स्क्वायर बचा, टू ए एक्स जो है वो उधर चला गया तो फोर ए एक्स हो गया। This is what the basic equation of an parabola. काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट PARABOLA का इक्वेशन क्या है तो ये है, ठीक है। अच्छे से कॉपी डाउन कर लो, कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना, I am waiting for you over there. चलो फिर सेम डायग्राम के साथ कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट डेरिवेशन का नाम दे देता हूं, ऑब्वियसली PARABOLA का ही है, that is what focal distance. Okay, focus से लेकर एनी पॉइंट तक का डिस्टेंस का वैल्यू क्या रहेगा वो अभी हम लोग फाइंड आउट करने जा रहे हैं। थोड़ा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है, चेक करो। S P is equal to what, P M ना, तो एस पी और पी एम दोनों क्या होना चाहिए, अकॉर्डिंग टू, देखो मैं लिख देता हूं, according to focus directrix property, focus directrix प्रॉपर्टी तो काफी सिंपल है। प्रॉपर्टी क्या बोल रही है, S P is equal to P M. Okay, तो दोनों में से कोई भी एक का डिस्टेंस डाल दो जो सिंपल हो जावे। ओके, फटाफट कैंसिल होना चाहिए। देखो यहाँ पे तो ये जीरो है तो y का टर्म बचेगा, यहाँ पे y माइनस वाई जीरो हो जाएगा तो वो चलेगा। तो मैं पी एम का डिस्टेंस डाल देता हूँ, दोनों में से किसी एक का डालना है क्योंकि दोनों क्या है, सेम है। ग्रेट, तो x प्लस, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया ना, तो x plus distance formula, again same formula we are using, y minus y the whole square, which is equal to what, under root x plus a the whole square, which is equal to what, x plus a. इसी को कहते हैं फोकल डिस्टेंस। ओके, इसी को कहते हैं फोकल डिस्टेंस। अच्छे से फॉर्मूला नोट डाउन कर लेना। जाते हैं अपने आगे के डेरिवेशन की तरफ। ओके, चलो मजाक मजाक में दो डेरिवेशन हो गया। पसंद आ रहा है, फटाफट कंसेप्ट समझ रहा है तो लाइक दबाना बिल्कुल मत भूलिए। ओके, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए क्योंकि पूरा CONICS SECTION में इसके अंडर कवर करने वाला हूँ। ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट डेरिवेशन जाते हैं, लेंथ ऑफ लैटस रेक्टम। काफी ज्यादा important length of latus rectum कैसे निकालते हैं देख लेता हूं, यहाँ पे लिख देता हूं लेंथ ऑफ लैटस रेक्टम। अब कई सारे बच्चों के मन में आया रहेगा कि सर लैटस रेक्टम मतलब क्या है। देखो ये डायग्राम मैंने जब शुरू की थी तो मैंने एक बात बताई थी, एक ही चीज यहाँ पे बाकी मैंने रखी है जो यहाँ से मतलब फोकस से एक लाइन में परपेंडिकुलर डाल दूंगा और उसी को कहते हैं एल आर, उसी को कहते हैं एल आर। एल आर का मतलब होता है लैटस, एल आर का मतलब होता है latus rectum. Okay, latus rectum. Okay, तो यहाँ पे ये जो पॉइंट रहेगा वो एल रहेगा, ये वाला पॉइंट, और यहाँ पे ये वाला पॉइंट रहेगा एल डैश। ओके, एल और L dash, they are the end points of latus rectum. Are you getting my point? They are the end points of latus rectum. अब शुरू करते हैं। अब आप कहोगे कि सर यहां से यहां तक का हाइट कितना है, क्योंकि ये हाइट तो वाई है इतना पता चल गया, यहां से ये हाइट इक्वल नहीं है, डिफरेंट है। तो मैं काम कर लेता हूं, ये हाइट ले लेता हूं एल और एल, ठीक है, मतलब एस से एल तक और एस से एल डैश तक अपना हाइट कितना हो गया, एल हो गया। तो मैंने जो लिया है वो पहले यहाँ पे लिख देता हूं, now, now length of S से लेकर L is equal to length of S से लेकर L dash is equal to क्या लिया अपन ने, स्मॉल एल लिया। ओके, जो एज्यूम किया वो तो बताना जरूरी है, ठीक है। अब देखो सेकेंड चीज, coordinate, coordinate of L, can anybody please tell me coordinate of L क्या रहेगा, एल का कोऑर्डिनेट, कम ऑन। पहले एक्स के ऊपर कितना डिस्टेंस दौड़ा ए, फिर हाइट कितना ले लिया, एल ले लिया, तो कितना रहेगा A comma L. And similarly उसका सगा भाई एल डैश कितना रहेगा, ए और ए और माइनस एल, क्योंकि नीचे गया, लेंथ तो एल है लेकिन कोऑर्डिनेट लिखते वक्त नीचे गया तो माइनस लिखना जरूरी है। अब चेक करो, according to, according to To the equation of PARABOLA. क्या PARABOLA का इक्वेशन है? Can anybody please tell me? Y square is equal to four a x. अब देखो ये L और ये L डैश दोनों भी पॉइंट्स कर्व के ऊपर है, मतलब PARABOLA के ऊपर है, तो ऑब्वियसली इनके जो कोऑर्डिनेट्स अपन ने लिए हैं they should satisfy the equation of PARABOLA, they should satisfy the equation of PARABOLA. जो लोग 11th Standard के हैं ना, थोड़े छोटे हैं, आई न्यू इट, उनके लिए बताता हूँ। अब देखो कोई भी पॉइंट अगर कर्व के ऊपर है तो उसके कोऑर्डिनेट्स जो है ना, वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स वो कर्व का इक्वेशन सेटिस्फाई करना चाहिए। सेटिस्फाई करना चाहिए मतलब क्या, L H S equal to R H S रहना चाहिए। Are you getting my point? तो देख लो ना, रहना चाहिए तो क्या, therefore put, put L A comma L, ठीक है, मतलब एक्स का वैल्यू डालेंगे ए और एल का वैल्यू डालेंगे, मतलब वाई का वैल्यू डालेंगे एल। देयरफॉर पुट किया तो क्या मिलेगा, देखो y के जगह पे क्या डालना है, एल डालना है, तो L square which is equal to four A और यहाँ पे ए, तो देखो L square is equal to four A square, therefore L is equal to square root ले लिया प्लस और माइनस टू ए। देखो एक तीर में दो निशान कैसे मारते हैं ना, ये भी अपने को समझ गया। क्यों पता है दो निशान क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे एल है और यहाँ पे माइनस एल है, तो दोनों के यहाँ पे end points, end points of L R मतलब लैटस रेक्टम अपने को मिल चुका है। पहला है एल, दैट इज एल मतलब A comma two A and L dash जो उसका सगा भाई है, देखो यहाँ पे लिखा था एल के जगह पे सिर्फ सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ A comma minus two A. Are you getting my point? इतना ही अपने को ध्यान देना है। अब जाते हैं length of L R, length of total latus rectum. Can anybody please tell me, ये पूरा लैटस रेक्टम है बरोबर, कितना लेंथ है, एल प्लस एल, तो मैंने कर दिया एल प्लस एल, एल का वैल्यू कितना आया टू ए, ऑब्वियसली लेंथ तो नेगेटिव नहीं रहेगा तो ऑब्वियसली ये रहेगा टू ए, तो आंसर कितना हो गया four A. Therefore length of L R is equal to four A. मजाक मजाक में मैंने एंड पॉइंट्स भी निकाल दिए और लेंथ भी निकाल दिया। तीन डेरिवेशन अपन ने ये सेशन में कंप्लीट कर दिए हैं। आगे के PARABOLA के डेरिवेशन दो बाकी है और उसके साथ साथ उसके न्यूमेरिकल्स बाकी है, ये देखेंगे सेशन नंबर 2 में। तब तक के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए और उनको कहें CONICS सीखना है तो ये चैनल पे आ जाइए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you very much, good days and take care guys.